Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों आज बहुत फिल्में रिलीज हुई हैं, तीन फिल्म तो मैं भी देख चुका हूं और तीनों का रिव्यू अपने चैनल के ऊपर डाल दिया है। रह गई है गुंटूर करम महेश बाबू की, वो कल देखूंगा या आज लेट नाइट देखने जाऊंगा, क्योंकि भाई तीन फिल्म देखने के बाद बंदा टूट जाता है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hanuman की डे वन की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन प्रेडिक्शन की, प्रीमियर से कितना आ सकता है और भाई साहब टोटल कितना आएगा वो बताऊंगा। साथ साथ हिंदी ऑक्यूपेंसी के ऊपर हमारा मेन फोकस रहेगा, क्योंकि मेरे को पता है इस फिल्म को हिंदी ऑडियंस से एक्सेप्टेंस मिल गई है, हर हिंदी क्रिएटर ने इस फिल्म को सपोर्ट किया है और वो पहली चॉइस थी हर चीज हर किसी की hanuman. तो इससे साफ जाहिर होता है ये फिल्म हिंदी में ठीक ठाक बिजनेस करेगी। तो बात करते हैं आज कितना कमा सकती है वो बताऊं। सबसे पहले सबसे पहले सीधा चलते हैं भाई कहां पर, तेलुगु मार्केट के अंदर। तो तेलुगु मार्केट की ऑक्यूपेंसी क्या रही है, मॉर्निंग की 56%, आफ्टरनून की 76, इवनिंग की 75%। साउथ में ऐसे चलता है, day one, day two, day three तगड़ी ऑक्यूपेंसी आती है। उसके बाद फिल्म अपनी मेरिट के ऊपर चलती है। मेन है हिंदी, क्योंकि इन्होंने हिंदी को इंपॉर्टेंस दी है और ये सब्जेक्ट हिंदी मार्केट को पसंद आएगा ही आएगा, क्योंकि ऐसी चीजें यहां पर चलती हैं। और सच बताऊं तो फिल्म को एक चांस देना बनता है, जाओगे तो निराश तो नहीं लौटोगे, इतना मैं कह सकता हूं। बात करें अगर हिंदी मार्केट की, तो हैदराबाद में जो हिंदी शोज चल रहे हैं भाई साहब, नौ शोज में 78% ऑक्यूपेंसी, बैंगलोर में 22 शोज में 19%, पुणे में 118, 118 में 9%, एनसीआर के अंदर 437 के अंदर 83% एंड भाई मुंबई के अंदर 295 में 10% की ऑक्यूपेंसी है। ओवरऑल अगर ऑक्यूपेंसी की बात करूं तो मॉर्निंग 6.86 मुझे पता था इतनी ही रहेगी, आफ्टरनून 9.90 एंड इवनिंग 11.42 ऑक्यूपेंसी चल रही है। वर्ड ऑफ माउथ के बाद ये फिल्म भागेगी, आप देखना। देखो आपको बताऊं, प्रीमियर प्रीमियर से ये फिल्म साढ़े चार करोड़ रुपए कमा कर साइड कर चुकी है। जो भाई साहब एक दिन पहले रात को पेड प्रीमियर हुए थे ना, उससे इस फिल्म ने साढ़े चार करोड़ का बिजनेस कर लिया है। अब ये फिल्म तेरह साढ़े तेरह करोड़ रुपए तो ये भाई साहब आठ बजे तक ही कमा चुकी है, नहीं सॉरी साढ़े आठ करोड़ रुपए ये आठ साढ़े आठ बजे तक कमा चुकी है। तो कहने का मतलब है तेरह से चौदह करोड़ इसने अपने जेब में रख लिया है और हिंदी मार्केट से ठीक ठाक कलेक्शन आ रहा है। मैं ये कह सकता हूं हिंदी में फिल्म धमाल मचाएगी। तो डे वन की इसकी ओवरऑल जो इंडिया प्रेडिक्शन आ रही है वो चौदह से पंद्रह करोड़ बहुत प्यार से कमाती हुई नजर आ रही है। और देखने वाली बात होगी कल कैसा रहता है। अगर हिंदी ऑडियंस कल जाती है तो समझो पकड़ जाएगी ये फिल्म और अच्छा खासा बिजनेस करके देगी। आपने देखी तो बताओ कैसी लगी, नहीं देखी तो जाने का प्लान है या नहीं है वो भी जरूर बताना। बाकी वीडियो में इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।